मेरे सभी सुनने वालों को प्यार भरा नमस्ते। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोग सब बहुत अच्छे होंगे। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप पूरे प्रिकॉशंस के साथ CORONA VIRUS की इस बीमारी के साथ लड़ाई कर रहे हैं। आप अपनी, अपना ख्याल रखिए, अपने पेरेंट्स का ख्याल रखिए, अपने भाई बहनों का ख्याल रखिए, अपने दोस्तों यारों का ख्याल रखिए और हम सब ने मिलके इस बीमारी से लड़ना है। आज 13 जून, जिस समय मैं ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं, हम लोग इस समय इंडिया में, हम लोग इस समय सब नंबर फोर्थ पोजीशन पे आ चुके हैं वर्ल्ड में। 3 लाख से ज्यादा केसेस हमारे देश में हैं इस समय। मैं दिल्ली में रहता हूं, दिल्ली का हाल बहुत खराब है, बॉम्बे का हाल बहुत खराब, महाराष्ट्र एज अ होल, चेन्नई का हालत बहुत खराब, हैदराबाद, पुणे, सब बड़े-बड़े शहर, कलकत्ता, सबकी हालत बहुत खराब। और इस खराब हालत के अंदर हम लोग इसमें वर्ल्ड में नंबर 4 पे हैं। हमारे से आगे यूएसए, रशिया, ब्राजील और हम चौथे नंबर पे चल रहे हैं। मैं चाहूंगा कि हम लोग नंबर 1 पे ना पहुंचे, लेकिन जो हालात हैं मेरे को नहीं लगता कि हमें बहुत ज्यादा कोई रोक पाएगा नंबर 1 तक पहुंचने के लिए, जो कि किसी भी लिहाज से अच्छी बात नहीं होगी। इस पूरे माहौल के अंदर नेगेटिविटी बहुत ज्यादा है सबके बीच में, खासतौर पर स्टूडेंट कम्युनिटी जिनका ये एग्जामिनेशन टाइम है, बहुत ज़्यादा डिप्रेस, परेशान और नेगेटिव एनर्जी से भरे हुए हैं। मैं देख पा रहा हूं पिछले कुछ दिनों से सोशल मीडिया के ऊपर एक बात चल रही है कि EXAMS को पोस्टपोन किया जाए, कुछ कहते हैं EXAMS को कैंसिल किया जाए। आप सबको याद होना चाहिए, मार्च के महीने में I was the first person to raise this issue when I said कि EXAMS नहीं हो पाएंगे। मैं इस पूरी सिचुएशन को पहले से भाप पाया था, एक एस्टिमेशन कर पाया था, and I was the first one to say that it will be very very tough on the part of the CA institute to conduct examination. Now अब आज की पोजीशन क्या है और आगे क्या होना चाहिए, मेरे मुताबिक आगे क्या होना चाहिए उसके बारे में हम लोग बात करेंगे। मेरे दोस्तों, मैं आप सबको एक बात का भरोसा दिलाना चाहता हूं कि CA, CS, CMA institute के अंदर जो मैनेजमेंट में लोग बैठे हुए हैं वो सब बहुत समझदार, पढ़े लिखे, educated, well educated, well qualified, very sensitive people are there who are managing the affairs of these three bodies. They are far, far, far educated and far, far better placed in, in taking decisions as compared to what we people are. They have inside information as well. ये सारी चीजें बहुत अच्छे से मैनेज कर सकते हैं, प्लान कर सकते हैं, and over and above that they are very sensitive to the needs of the students. ये कोई भी ऐसा काम नहीं करेंगे, मेरे को पूरा भरोसा है, जो कि स्टूडेंट्स के अगेंस्ट हो। नेवर।
अब जो डिमांड उठ रही है एग्जाम पोस्टपोन किया जाए या EXAMS को कैंसिल किया जाए, उसके बारे में थोड़ी सी बात। आप सबको ये बात पता है कि कंपनी सेक्रेटरी के EXAMS को पोस्टपोन किया गया। अब ये वो EXAMS 18 अगस्त से होंगे, प्लान किया हुआ है अभी। We are not still sure कि अगस्त में भी EXAMS हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे। इसी प्रकार से, अ, CA के EXAMS ऑलरेडी पोस्टपोन हो चुके हैं, जुलाई में अनाउंस किया गया है, लेकिन जुलाई के भी EXAMS हो पाएंगे चांसेस कम लग रहे हैं जिस हिसाब से ये पूरा माहौल चल रहा है। चलो अब मान लेते हैं एक मिनट के लिए कि CA इंस्टीट्यूट अपनी जिद पे है, एडमेंट है और वो अपने EXAMS कंडक्ट करने का प्लान पूरा पूरा बना चुका है, जो कि ऐसा हुआ नहीं है। ध्यान रखना, मैंने अभी अभी कहा they are very sensitive people and for that very reason इन्होंने करेक्शन विंडो अभी तक ओपन नहीं किया। करेक्शन विंडो ओपन ना करना reflects the sensitivity towards the situation and reflects the sensitivity towards the students that they are not sure what is going to happen. और हम लोग सब यहां पे स्पेकुलेशंस कर रहे हैं, क्यों? Let them decide, they are very smart people, they are very sensible people. चलो मान लेते हैं एक मिनट के लिए कि CA इंस्टीट्यूट जिद पे है, एडमेंट है और EXAMS कंडक्ट करता है, तो हमें क्या करना चाहिए? तो हमें क्या करना चाहिए? मेरा एडवाइस, मेरे मुताबिक आप लोगों को एग्जाम नहीं देना चाहिए। Skip your examination. If the CA Institute is adamant about conducting examination, then you should be adamant to skip your examination. अब जैसे ही मैंने इतनी बात बोली कि भाई एग्जाम स्किप कर दो, तो आप में से कई स्टूडेंट्स कहेंगे मेरे को कि johar सर कैसी कैसी बातें करते हो, हमारा तो ओल्ड सिलेबस है और ओल्ड सिलेबस का ये लास्ट एग्जाम है, हम तो अफोर्ड ही नहीं कर सकते एग्जाम कंडक्ट करना, एग्जाम स्किप करना, सॉरी। तो मैं आपको एक छोटी सी बात बोलूंगा कि जान से प्यारा तो नहीं होना चाहिए ना कोई एग्जामिनेशन। जान बच गई तो एग्जाम फ्यूचर में भी देते रहोगे। दूसरी बात, ये कौन सा कुंभ का मेला है जो 12 साल बाद आएगा, 6 महीने बाद फिर एग्जाम आ जाएगा, तब दे देना। एनुअल एग्जाम तो है नहीं, हाफ ईयरली एग्जामिनेशन है। और क्या एक हाफ ईयरली एग्जामिनेशन आपकी लाइफ से ज्यादा प्यारा हो गया? मेरे को नहीं लगता कि ऐसा होना चाहिए। फिर बात आती है कि सर अगर एग्जाम स्किप कर देते हैं तो ओल्ड सिलेबस का लास्ट एग्जाम है, तो मेरा यहां पे भी एक ओपिनियन है। वो ओपिनियन ये है कि आपने कम से कम 3 बार या 4 बार एग्जाम दिया होगा ओल्ड सिलेबस में, due to any A B C X Y Z reason qualify नहीं हो पाए। तो अगर आप एक काम कर रहे हैं, डिटरमिन्ड है वो काम करने पे, और एक तरीके से वो काम नहीं हो पा रहा, भाई तरीका बदल के देख लो, क्या पता काम हो जाए।
ओल्ड सिलेबस में क्वालिफाई नहीं कर पा रहे, कोई बात नहीं ना, न्यू सिलेबस में कन्वर्ट करके देख लो, क्या पता क्वालिफाई कर जाओ। डिटर्मिनेशन नहीं छोड़ना, क्वालिफाई कर जाओगे। अगर न्यू सिलेबस में कन्वर्ट करते हो, डिटरमिन्ड रहते हो, अच्छे से तैयारी करते हो, तो क्वालिफाई कर जाओगे। कुछ स्टूडेंट्स ये कहते हैं सर एग्जामिनेशन फीस दी हुई है, कैसी बातें कर रहे हो? कोई बात नहीं, एग्जामिनेशन फीस दी है, कितनी दी है? दोनों ग्रुप्स है तो सत्ताईस सौ रुपए, एक ग्रुप है तो पंद्रह सौ रुपए। क्या आपका एग्जामिनेशन फीस सत्ताईस सौ रुपए आपकी लाइफ से ज्यादा प्यारा हो गया? I don't think so. और एक सिचुएशन इमेजिन करो, आप एग्जामिनेशन देने के लिए गए और आपके साथ में बैठा हुआ एक स्टूडेंट ने जरा सी छींक मार दी, आपकी हालत क्या हो जाएगी? एकदम मन में डर आ जाएगा, यार इसको कोरोना तो नहीं है, कहीं वो मेरे तक तो नहीं पहुंच जाएगा। और याद रखना, एक बार कोरोना का टेस्ट करवाने पे पांच हजार रुपए से ज्यादा का खर्चा है, तो आप सत्ताईस सौ रुपए बचाने के लिए पांच हजार रुपए का रिस्क लेने को तैयार है और अपनी लाइफ को रिस्क पर डालने को तैयार है। तो ये भी एक बड़ा अजीब सा मुद्दा मेरे को लगता है। तो स्किप योर एग्जामिनेशन। एक और बात, बहुत सारे स्टूडेंट्स कहते हैं सर वी आर वेल प्रिपेयर्ड। कोई बात नहीं ना, वेल प्रिपेयर्ड है तो नवंबर के लिए वेल प्रिपेयर्ड हो जाए। जिन्होंने सिर्फ एक ग्रुप का सोचा है, दोनों ग्रुप का एग्जाम दे देना। जिन्होंने दोनों ग्रुप का सोचा है, बहुत अच्छी बात क्या, और, और अच्छे से प्रिपेयर करो, रैंक के बारे में सोचना। कई स्टूडेंट्स हैं वो कहेंगे सर अमेंडमेंट्स आ जाते हैं, तो आपको बता देता हूं, एटलीस्ट टैक्स के पेपर के बारे में बता देता हूं, जो आपके अमेंडमेंट्स Income tax में मई के लिए थे वो नवंबर में एज इट इज अप्लाई होंगे। No new amendment is there income tax में। यस, GST में देर देयर आर अमेंडमेंट्स, और वो अमेंडमेंट्स आराम से मैनेजेबल हैं, कोई बहुत बड़ी चीज नहीं है। सो प्रिपेयर योरसेल्फ वेल। अब एक और बात, स्टूडेंट्स कहते हैं सर नवंबर का एग्जाम बड़ा मुश्किल आएगा। ऐसा कुछ नहीं है कि नवंबर का एग्जाम मुश्किल आएगा। हाँ, ये है कि थोड़ा सा कंपटीशन बढ़ेगा, क्योंकि दो अटेम्प्ट के एग्जाम्स या दो अटेम्प्ट के स्टूडेंट्स इकट्ठे एग्जाम देंगे तो कहीं ना कहीं वो जो कंपटीशन है वो थोड़ा सा बढ़ेगा, पर उसके लिए you can prepare yourself well within this duration. जो लोग बहुत ही ज्यादा नेगेटिव एनर्जी के होते हैं, नेगेटिव सोच के होते हैं, वो कहेंगे सर कैसी बात कर रहे हो, एग्जाम स्किप कर दें, इस बात की क्या गारंटी कि नवंबर में एग्जाम होगा। ऐसे सभी स्टूडेंट्स को बोलूंगा कि भाई गारंटी तो किसी भी बात की नहीं है। इस बात की क्या गारंटी है कि आप आज रात को सोओगे और कल सुबह उठोगे, इस बात की क्या गारंटी है? प्रोबेबिलिटी तो है कि आप कल सुबह उठोगे, high probability is there, but there is no guarantee to that. इसी प्रकार से नवंबर में एग्जाम होगा, कोई गारंटी नहीं दे सकता, but still there is high probability the situation might get better as compared to July and August. The situation might get better in the month of November.
So I request to all of you, one, have a faith on CA institute, CS institute, CMA institute. वो आपकी भलाई का ही सोचेंगे और उनकी सेंसिटिविटी का एक, एक नमूना देख लीजिए कि करेक्शन विंडो अभी तक ओपन नहीं किया है। And there should not be any demand for the cancellation of examination. भाई क्यों आप किसी दूसरे को अपना, अ, ओपिनियन फोर्स करते हो? मैं इसको एक ऐसे समझाऊंगा कि मान लीजिए आप सड़क के ऊपर जा रहे हैं और आपने सड़क के ऊपर एक बहुत बड़ा खड्डा देखा, अंग्रेजी में पॉट होल कहते हैं, आपने बहुत बड़ा पॉट होल देखा, तो क्या आप पॉट होल को बोलते हो कि हट जा मेरे को यहां से जाना है, रास्ता से हट मेरे को यहां से जाना है, क्या आप पॉट होल को बोलते हो क्या? नहीं। क्या आप वेट करते हो कि कोई आए म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन का व्यक्ति जो उस पॉट होल को भरे और उसके बाद में अपने रास्ते पर चलूं? क्या आप ऐसा करते हैं क्या? Again the answer is no. तो आप क्या करते हैं? आप ये करते हैं कि अगर एक खड्डा है, पॉट होल है, तो आप उससे बच के निकलते हैं, साइड से बच के निकल जाते हैं। बस आप ऐसे ही मान लीजिए कि ये CORONA VIRUS की सिचुएशन आपके करियर के पाथ में एक पॉट होल है, इससे बच के निकलना है। कोई ये पॉट होल भरने के लिए नहीं आएगा, पॉट होल हटेगा ये भी पॉसिबल नहीं है, शायद ना हटे। सी इंस्टीट्यूट को आप कहते हो कैंसिल कर दे, ना करे तो अपने आप को बचाओ, साइड से निकल जाओ, skip your this examination and go for your next examination. Forget about your money of 2700 rupees or 1500 rupees. Forget about your old syllabus, new syllabus. Convert to the new syllabus जिनका old syllabus है, convert to the new syllabus. कई ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जिनका CA फाइनल का सिर्फ एक ग्रुप बचा होगा, कोई बात नहीं, convert to the new syllabus. Still the degree of CA is not above the life of anybody and everybody. 6 महीने का एग्जाम है, 6 महीने बाद फिर आ जाएगा। Now this was my opinion and you all have a right to hold your opinion, but हाँ, don't hold any grudges against me. आप सबसे एक रिक्वेस्ट कि प्लीज, आ, अपने कमेंट्स इस वीडियो के नीचे दीजिएगा, इस वीडियो को शेयर कीजिएगा अगर आपको पसंद आता है, और please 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 spread this awareness among your friends that it is better to skip the examination rather than appearing in this whole negativity energy वाला जो माहौल है उसके अंदर अगर एग्जाम में जाके अपीयर होना हो तो उससे better skip the examination, sit at home, stay indoors, stay safe. It's a request to all of you.
Best of luck for your preparations. God bless you all. I hope you will understand the situation. The problem जो इस समय जो चल रहा है, जो आ, आ, एक एक वर्ड मैं बोलूँ कि जो इसकी ग्रेविटी जो चल रही है प्रॉब्लम की, वो बहुत ज़्यादा है। मार्च के महीने में मैंने इसको भापा था और मार्च के महीने में मैंने आपको कहा था कि EXAMS कंडक्ट कर पाना बहुत मुश्किल हो पाएगा। But then there should not be a demand of CANCELLATION. हमारी तरफ से डिमांड ना हो, वो कैंसिल कर दें कोई बात नहीं, अच्छी बात है। नहीं कैंसिल करते कोई बात नहीं, हम अपना एग्जाम को स्किप करते हैं। This is from my side. Bye bye. Best love to all of you. Love you all. I want you to be safe. Bye.